Hello everyone, welcome to my channel Mumma's world param. इस वीक का Monday Motivation video लेके मैं फिर से हाजिर हूँ। इस वीक का Monday Motivation video थोड़ा लेट आया है, लेकिन मेरा यह मानना है कि it's better late than never. मेरे पिछले वीडियो को पसंद करने के लिए, लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस सप्ताह के मंडे मोटिवेशन में मैं बताऊंगी कि हम अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी कैसे बढ़ाएं, हम अपने अंदर Positive Thinking कैसे लाएं और हम उस Positive Thinking के साथ कैसे जीवन में सफल हो सकते हैं या कैसे जीवन में सक्सेस पा सकते हैं। तो हम अपने अंदर Positive Thinking कैसे बढ़ाएं? हम अपने अंदर Positive Thinking तब बढ़ा सकते हैं जब हमारे अंदर उत्साह हो। Positive Thinking बढ़ाने के लिए हमारे अंदर उत्साह यानी एंथुजियाज़म का होना बहुत ज़रूरी है। उत्साह से भरा हुआ इंसान और एक बिना उत्साह, हतोत्साहित इंसान के अंदर हम बहुत अच्छी तरह से फ़र्क कर सकते हैं। एक उत्साह से भरा हुआ इंसान फुर्तीला होता है, उसके अंदर जोश होता है, कुछ करने की इच्छा शक्ति होती है। पर एक बिना उत्साह के इंसान के अंदर वैसा कुछ जोश नहीं होता, उसके अंदर कुछ खास करने के लिए उत्साह होता ही नहीं है। अगर उत्साह ही नहीं है तो वो आगे क्या करेगा। एक सिंपल एग्जाम्पल है, उत्साह से भरा हुआ इंसान एक हवा से भरे हुए टायर की तरह होता है। जिस तरह एक हवा से भरा हुआ टायर आगे बढ़ता है, वैसा ही, वैसे ही एक उत्साहित इंसान, एक एंथुजियाज़म से भरा हुआ इंसान आगे बढ़ता है। लेकिन एक बिना उत्साह का इंसान एक बिना हवा के टायर की तरह है जो कभी आगे बढ़ ही नहीं सकता। तो हमें अपने अंदर Positive Thinking लाने के लिए, सक्सेस पाने के लिए सबसे पहला चीज़ हमारे अंदर एंथुजियाज़म यानी उत्साह का होना बहुत बहुत ज़रूरी है। Nothing can dim the light which shines from within. अगर हमारे अंदर ही वह जोश है, हमारे अंदर ही वह लाइट है, हमारे अंदर ही वह आग है, रोशनी है, तो बाहर का कोई भी, बाहर की कोई भी अंधेरा उसे बुझा नहीं सकता। तो हमारे अंदर वह रोश-, रोशनी, वह जोश, वह आग ज़रूरी है आगे बढ़ने के लिए। तो यह था पहला चीज़ यानी एंथुजियाज़म या हम उसे कह सकते हैं उत्साह। हमारे अंदर पॉजिटिव एनर्जी बढ़ाने के लिए जो दूसरा महत्व, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है वो है निश्चय यानी डिटर्मिनेशन। अगर हम निश्चय कर लेते हैं किसी चीज़ को करने के लिए, अगर हम डिटरमाइन हैं, डिटर्मिनेशन हमारे अंदर है कुछ करने के लिए, तो हम निश्चय ही कर सकते हैं। उत्साह, एंथुजियाज़म से भरा हुआ इंसान अगर कुछ निश्चय कर ले तो वह उसे ज़रूर हासिल करेगा। उसके अंदर वह पॉजिटिविटी, वह पॉजिटिव एनर्जी अपने आप आ जाएगी उसे हासिल करने के लिए।
तीन चीज़ें होती है, एक इच्छा, एक निर्णय और एक निश्चय। इच्छा जो है, अगर हम कोई चीज़ को इच्छा करते हैं, हम सोचते हैं कि हमें वो चाहिए, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा, वो हमारी इच्छा है। इच्छा करने मात्र से वह चीज़ हमें नहीं मिलती। अगर इंसान सिर्फ इच्छा करता है और इच्छा को पूरा करने के लिए कुछ भी नहीं करता है तो उसे वह चीज़ कभी नहीं मिल पाएगी। दूसरी बात है निर्णय। अगर हम कोई चीज़ निर्णय कर लेते हैं तो फिर भी हम कुछ हद तक आगे बढ़ सकते हैं, पर जिस दिन हम किसी चीज़ को निश्चय कर लें, डिटर्मिनेशन हमारे अंदर लाएं कि हमें वो करना है, तो वो हमें ज़रूर मिलेगा। तो पहला है उत्साह यानी एंथुजियाज़म, दूसरा है निश्चय यानी डिटर्मिनेशन, अब तीसरा तीसरा इम्पोर्टेंट चीज़ है धैर्य यानी पेशेंस। जो धैर्य रखता है वो जो चाहे वो कर सकता है। धैर्य और परिश्रम से हम वो सब प्राप्त कर सकते हैं जो हमें शक्ति और शीघ्रता से नहीं मिलती। किसी ने बहुत सही कहा है that the darkest night produce the brightest star. अंधेरे के बाद ही रोशनी आती है, तो हमें उस अंधेरे के दौर में धैर्य रखना जरूरी है। हमारे अंदर धैर्य है तो हम कोई भी कार्य में अगर असफलता मिलती भी है तो वह धैर्य से हम उसी में उसी को फिर दोबारा करके हम उसमें सफल हो सकते हैं। धैर्य से इंसान के अंदर वह ठहराव आता है, मुश्किल दौर में मुश्किल दौर को सहने के लिए ताकत देती है। तो धैर्य बहुत ज़रूरी। धैर्य हमें बताता है कि I have come this far, not to stay this far, I have to go ahead. धैर्य से हमें यह पता चलता है कि अगर मैं इतना दूर आया हूँ तो मुझे यहाँ नहीं रहना है, मुझे आगे बढ़ना है, मैं मुझे और आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है, निरंतर आगे बढ़ना है। यह हमें धैर्य से ही धैर्य हमें धैर्य रखने पर ही यह सोच हमें मिलती है। तो हमारे अंदर पॉजिटिविटी लाने के लिए जो मैंने तीन चीज़ें बताई, वो पहला था, पहला है अपने अंदर उत्साह जो कि है एंथुजियाज़म, दूसरा है हमारे अंदर होना चाहिए निश्चय यानी डिटर्मिनेशन, थर्ड है धैर्य यानी पेशेंस। ये तीन अगर मिल जाए तो ऐसा कोई कार्य नहीं है जो हम नहीं कर सकते। चौथा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गोल डिटर्म गोल डिटर्मिनेशन। हमें जीवन में क्या करना है वो हमें पता होना चाहिए, हमें क्लियर होना चाहिए कि हमें क्या करना है। हम हर कोई काम तो नहीं कर सकते, हमें ये भी करना है, हमें वो भी करना है, हमें इस फील्ड में भी पढ़ाई करनी है, इस फील्ड में भी करियर बनाना है, ऐसा नहीं हो सकता। तुम्हारा तुम्हारी इच्छा जिस फील्ड में है, तुम्हारी रुचि जिस फील्ड में है, तुम वह निर्धारित करो कि तुम्हारा गोल क्या है।
और जो तुम्हारा गोल है, लक्ष्य है, उसी को पूरा करने में अपना सारा ध्यान, अपना सारा मेहनत, अपनी सारी शक्ति, धैर्य, उत्साह, निश्चय उसी में ही लगा दो तो सफलता ज़रूर मिलेगी। और इन सभी चीज़ों से पॉजिटिविटी, हमें पॉजिटिव एनर्जी मिलती है और हम कोई चीज़ में असफल हो ही नहीं सकते। एक बहुत अच्छा कोट है जिसमें कहा गया है कि falling down is an accident but staying down is our choice. तो हमें नीचे नहीं रहना है, अगर हम गिर भी जाते हैं तो हमें ऊपर उठना है। हमें उसी उत्साह के साथ, उसी निश्चय के साथ, उसी धैर्य के साथ और उसी गोल स्टेटमेंट के साथ हमें फिर से ऊपर उठना है और हमें जो चाहिए, हमारा जो एम है, लक्ष्य है, उसे हमें पाना है। तो ये सब चीज़ से हमारे अंदर पॉजिटिविटी आती है, हम हमारे अंदर पॉजिटिव एनर्जी आती है। पांचवा पांचवा चीज़ है एक्सेप्ट द फेवरेबल और छठवां चीज़ है रिजेक्ट रिजेक्ट द अनफेवरेबल. जो चीज़ें हमें हमारे लक्ष्य की ओर आगे बढ़ने में, हमारे लक्ष्य को पाने में, हमें पॉजिटिव एनर्जी हमारे अंदर भरने में, पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करने में हमें जो चीज़ें सहायक है, हमें वैसे चीज़ों को अपनाना चाहिए। और जब जो हमें इसका उल्टा कराती है, जैसे हमें जो हतोत्साहित करती है, नेगेटिविटी हमारे अंदर लाती है, वैसे चीज़ों को हमें उनसे हमें दूर रहना चाहिए। जो हमारा अच्छा सोचता है हमें उसे अपने जीवन में शामिल करके रखना चाहिए, जो हमारा बुरा सोचता है उनसे दूरी बना लेनी चाहिए। गीता में कहा गया है कि कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। अगर हम इन सब चीज़ों के साथ जो मैंने बताया, पहला था एंथुजियाज़म यानी उत्साह, दूसरा था डिटर्मिनेशन यानी निश्चय, तीसरा था धैर्य यानी पेशेंस, चौथा है गोल स्टेटमेंट यानी हमारा लक्ष्य, क्या लक्ष्य है हमारा, पांचवा है एक्सेप्ट द फेवरेबल और छठवां है रिजेक्ट द अनफेवरेबल. अगर हम ये चीज़ों को लेके हम अपना अगर कर्म करते हैं तो हमें इसका फल हमारे अनुकूल ही मिलेगा। तो यह था इस सप्ताह का मंडे मोटिवेशन। आशा करती हूँ कि आपको इस सप्ताह का मंडे मोटिवेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।